Hello guys, welcome to my youtube channel. कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे mg की। तो mg की नई गाड़ी लॉन्च हो चुकी है, वो है astor. astor पहले से भी आती है, आती रही है, ठीक है। मुझे काफ़ी अच्छे लोग उसके लगते हैं, मैं इसका पहले भी रिव्यू कर चुका हूँ, लेकिन कोई नई गाड़ी नहीं है। बस ये है कि इसमें कुछ features ऐसे ऐड कर दिए हैं जो कि बेस्ट वेरिएंट हो सकता है, आप इसको परचेज कर सकते हैं। जैसे कि क्रेटा और जो आपकी किया सेल्टॉस है उसका facelift वेरिएंट लॉन्च हो चुका है, उसको कम्पीट करने के लिए इससे सस्ता बेस्ट वेरिएंट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि वो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि क्रेटा थोड़ी ओवर price है। हम बात करेंगे mg astor का बेसिक वेरिएंट, बिल्कुल बेस वाला, जिसका नाम है Sprint 1.5 मैनुअल ट्रांसमिशन में। वीडियो के एंड में इसका मैं आपको onroad price दिल्ली का भी बताऊंगा और कंपेयर करेंगे बाकी गाड़ियाँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कौन कौन से कलर में आपको मिल जाएगी। एक इसके अंदर मिलेगा सिल्वर और एक मिलेगा कैंडी व्हाइट। तो one four nine eight C C four cylinder engine, यानी कि 1.5 लीटर वाला इंजन आता है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल में अवेलेबल है। ये इंजन एक सौ आठ पी एच पी निकालता है एक सौ चवालीस एन एम टॉर्क के साथ। फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ी है, मैनुअल 5 गियर्स में अवेलेबल है, B S six phase two compliance है। अगर मैं व्हील बेस की बात करूँ तो two five eight five M M, height है one six five zero M M, width है one eight zero nine M M और लेंथ है four thousand three hundred twenty three M M, ठीक है। 5 door 5 seating capacity, 2 rows के साथ आता है। बूट स्पेस है फोर एटी एट लीटर्स का, फ्यूल टैंक है 48 लीटर्स का। अगर मैं बात करूँ और इसमें क्या क्या सेफ्टी फीचर, तो भाई फ्रंट और रियर दोनों में डिस्क ब्रेक है, जो कि बहुत कम गाड़ी में मिलता है। बेस के वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। 5.6 मीटर का टर्निंग रेडियस है, इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील है, स्टील रिम्स मिलेंगे आपको पांचों ही।
प्रोफाइल यहाँ पर टायर्स की देखी गई है 16 इंचेस और काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है। बेस से लेकर आपको 16 इंचेस मिल जाते हैं, तो कहीं ना कहीं आप इसमें बाद में अलॉयज भी आफ्टर मार्केट में इंस्टॉल कर सकते हो। दो सौ पंद्रह पचपन आर सिक्सटीन।
सेफ्टी features की बात करते हैं तो सिंगल बीप 80 किलोमीटर पर, कंटिन्यूस भी आपकी 120 किलोमीटर पर। अभी इसकी ncap अभी टेस्ट नहीं हुआ है। वैसे इसमें एयरबैग्स दो मिलते हैं बेस, बेस में, ये छः हो जा हो सकते थे। Rear middle 3 seat point seat belt, rear middle headrest, tyre pressure monitor system, child seat anchor point, seat belt warning, plus A B S, E B D, brake assist, E S P, hill hold control, traction control, hill descent control जैसे तमाम फीचर गाड़ी में देखने को आपको मिल जाते हैं बेस वेरिएंट से ही, ठीक है। कीलेस आपको एंट्री मिलती है, speed sensing door lock, child safety lock, plus इसमें एसी मिलता है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ, और रियर में वेंट्स मिलते हैं जो आर्मरेस्ट के अंडर में प्लेस किए गए हैं। एसी तो ऑब्वियसली आपको हीटर भी देखने को मिलेगा। वैनिटी मिरर जो है ड्राइवर को ड्राइवर दोनों को मिल जाते हैं। रिवर्स में पार्किंग सेंसर मिलते हैं, headlight and ignition on reminder, steering में टिल्ट का एडजस्टमेंट, 12 वोल्ट का पावर सॉकेट। अब हम बात करते हैं इसकी सीटिंग कैसी है, क्या इसके अंदर कुछ features है, कैसा फैब्रिक है। तो बेसिकली फैब्रिक का इस्तेमाल इसमें किया गया, लेदर का इस्तेमाल नहीं किया गया। और मैं चाहता हूँ कि लेदर का इस्तेमाल तो कंप्लीटली बैन कर देना चाहिए, लेकिन स्टिल कुछ कंपनी हैं जो इस्तेमाल करते जा रही हैं। बाकी ड्राइवर जो, जो फ्रंट सीट्स हैं वो 8 वे मैनुअली एडजस्ट आप कर पाएंगे, और लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आपको इसमें देखने को मिलेगा। ड्राइवर साइड में आपको आर्मरेस्ट देखने को मिल जाएगा, डुअल टोन में आपको इंटीरियर देखने को मिलेगा, आइकॉनिक आइवरी और ब्लैक कलर के अंदर, ठीक है। रियर आर्मरेस्ट में कप होल्डर्स भी देखने को आपको मिल जाते हैं। 60-40 में जो सीट्स हैं वो स्प्लिट हो जाएंगी। हेडरेस्ट की बात कर लेते हैं तो Base वेरिएंट से ही फ्रंट एंड रियर दोनों में आपको हेडरेस्ट भी देखने को मिलते हैं। कप होल्डर्स की बात करें तो फ्रंट एंड रियर दोनों में, ड्राइवर साइड में आपको आर्मरेस्ट देखने को मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं और वी की, तो वो भी आपको बॉडी कलर ही देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं से ऐसा लगती नहीं कि Base वेरिएंट है, पर काफ़ी सुंदर गाड़ियों में से एक है अगर मैं कॉम्पैक्ट एसयूवी की बात करूँ तो। Power windows front and rear दोनों में, one touch up and down सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर को। O R V M electrically adjustable लेकिन वो फोल्डेबल नहीं है। टर्न इंडिकेटर आपके ओ आर वी पे, rear defogger, rear wiper, Plus door pockets front and rear दोनों में, ठीक है। इलेक्ट्रिक टेल गेट रिलीज है इसमें आपको। अगर बात करते हैं एक्सटीरियर की और क्या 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 features हैं, roof mounted antenna, body colour bumper, और अगर लाइटिंग सेटअप का बात करें तो एलईडी का इस्तेमाल किया गया हेडलाइट्स में, ठीक है भाई, LED follow me headlamps, tail lights में एलईडी, डीआरएल में भी एलईडी, तो Base वेरिएंट से ही आपको एलईडी मिल रही है, ये इस बात का ध्यान रखें। कैबिन लैम्प्स की बात करें तो फ्रंट एंड रियर दोनों में रियर रीडिंग लैम्प मिल जाता है, headlight height adjuster, instrument cluster complete digital है जिसमें average fuel consumption, average speed, distance to empty, digital clock, low fuel warning. अब बात करते हैं मेन मुद्दे की, भाई म्यूजिक सिस्टम है कि नहीं? बिल्कुल भाई आपने सही सुना, 10.1 इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलती है जिसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, लेकिन वायर्ड है, वायरलेस नहीं है, ठीक है। आपको चार स्पीकर्स के अंदर मिल जाते हैं, voice command, GPS GPS navigation, Bluetooth, aux, FM, USB और यूएसबी कंपैटिबिलिटी आपको इसके अंदर मिल जाती है, लेकिन वायरलेस चार्जर नहीं है। प्लस आपको आईपॉड कंपैटिबिलिटी मिलती है। तो मुझे लगता है कि इस price रेंज में इससे अच्छा Base वेरिएंट कोई भी कंपनी ऑफर नहीं कर रही है। इतने features तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ नहीं ऑफर कर रही है, ठीक है। मुझे mg की गाड़ी काफ़ी पसंद है और ये ऐसी कंपनी इसको मैं सपोर्ट करना चाहिए, जो कि मैं आपको दिल से बताऊँ, क्योंकि इसमें हमारे इंडियंस ही काम कर रहे हैं जो यहाँ पे हमारे इंडिया में है ये गाड़ी कंपनी। कंपनी कोई भी अच्छी बुरी नहीं होती, प्रोडक्ट मैटर करता है और हम उसको सपोर्ट करना चाहिए। मुझे लगता है mg के अंदर वो है जिसको हमें सपोर्ट करना चाहिए। तो इस गाड़ी का onroad आपको price दिल्ली मिलता है ग्यारह लाख तैंतीस हज़ार रुपये, सिर्फ onroad price है। एक शोरूम में मैं बात कभी भी नहीं करता हूँ, वो गुमराह करने वाली बात है। तो ग्यारह लाख तैंतीस हज़ार रुपये onroad दिल्ली का ये price है। आपको इस गाड़ी को एक बार कंसीडर जरूर करना चाहिए, ठीक है। तो पंद्रह साल की आपको एक चीज़, वो चीज़ मिलेगी, क्योंकि petrolhead तो टेंशन है ही नहीं। तो ये एक छोटा सा रिव्यू था, मुझे गाड़ी पसंद आई इसलिए क्योंकि इसमें बेस में इतने features हैं जो भाई साहब आगे किसी और कंपनी में आप जाएंगे, मैं नाम नहीं लूँगा कि उसमें सेकंड थर्ड वेरिएंट में जाके मिलेंगे। तो वीडियो अगर पसंद है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर चैनल को subscribe कर सकते हैं। Thank you so much.